Hello viewers, welcome to my channel ANGEL GABRIEL TAROTS. In this video I have made for Siddharth Malhotra and Kiara. इन दोनों की शादी सात फरवरी को हो हो चुकी है, तो कल ही हुई है। तो मैं इसमें जानना चाहूँगी कि अब इनका फ्यूचर कैसा है, क्योंकि मैंने ही इससे prediction निकाला था। उस वक्त जो जो मैसेजेस आ रहे थे उसमें कहीं ना कहीं सेपरेशन दिखा रहा था इन दोनों का। तो एक बार मैं इसमें ज़रूर से चेक करूँगी कि शादी हो, अब हो गई है, इसके बाद अब क्या दिख रहा है, क्योंकि फैंस पूछना चाह रहे थे कि आ, क्या फिर से, मुझे नहीं मालूम Devine Energies क्या मैसेज करेंगे, लेकिन अगर फिर से वही रिपीट हो गया कि वही डेथ का कार्ड और वही सब कुछ सेपरेशन, तो या अगर वो उपाय कर चुके हैं वेल एंड गुड, अगर नहीं किया है फिर से वही चीज़ रिपीट होने को हो रही है कि वो चीज़ अब मतलब जो डेथ का कार्ड आ रहा था वो ऐसा तो नहीं कि शादी के बाद हो, जो भी है। तो ये चीज़ मैं इसमें देखूँगी कि अब क्या सिचुएशन है, क्योंकि अगर शादी करी होगी तो कुंडली दिखलवाई होगी या किसी से कुछ एस्ट्रोलॉजर से कुछ कंसल्ट किया होगा, उपाय कर रहे होंगे, तब तो वेल एंड गुड, तब तो बहुत अच्छा है कि सेपरेशन ना हो। मैं भी चाहूँगी कि सेपरेशन ना हो, लेकिन कोई नहीं चाहेगा कि they are very very cute couples. तो इसमें देखूँगी एक बार मैं कि क्या मैसेजेस हैं सिद्धार्थ और Kaira के रिलेशनशिप में, क्या होने वाला है फ्यूचर में। 2023 का मैं केवल देखूँगी, 2023। मेरे आसपास जो कोई भी Devine Energies हैं, पॉजिटिव एनर्जीज हैं, प्लीज़ मुझे बताएँ कि Siddharth Malhotra और Kaira, इन दोनों के रिश्ते इन सात फरवरी कल ही शादी हुई है, 2023 कैसा जाएगा इनका marriage life? अगर मैं आ, देखूं तो किस किस तरह की marriage life रहेगी, फैंस जानना चाहते हैं marriage life कैसी रहेगी। इसमें जो मैसेज आ रहा है, जो इसे मैसेज आ रहा है अब आ, ये फ्यूचर में आ, जो लवर्स का कार्ड है ठीक है, लेकिन मुझे लगता है कि किसी बैड सिचुएशन से ये निकले हैं, किसी ख़राब सिचुएशन से ये निकले हैं और इन दोनों में प्यार बहुत है, नो डाउट इन दोनों में बहुत प्यार है। आ, मैं ये बहुत देख पा रही हूँ। ठीक है, बर्निंग टावर का कार्ड आया है आप लोग के सामने, आप लोग भी जानते होंगे ये जब कार्ड आता है तो डैमेजेस को दिखाता है, तो बर्डन भी दिखा रहा है कहीं ना कहीं। इसके बावजूद भी इन दोनों ने शादी जो है करी है और ये दोनों बहुत प्यार करते हैं एक दूसरे से। देखिए, अगर प्यार करते हैं तो प्यार ऊंचा, मेरे हिसाब से तो प्यार ऊंचा, चाहे जितनी मुसीबतें आएँ।
और इसमें इन दोनों के रिश्ते में मैच्योरिटी बहुत है। ये बहुत ज़रूरी होता है। एक कॉन्फिडेंस, एक मैच्योरिटी, ये दोनों बहुत ज़रूरी होते हैं। अगर रिश्ते में मैच्योरिटी है और बचपना नहीं है, कहीं किसी तरह के बचपने वाली गलतियाँ नहीं कर रहे हैं दोनों जने, कि गुस्सा कर रहे हैं बेफालतू छोटी छोटी बातों पे झगड़ा कर रहे हैं, ये सब कर रहे हैं, और मैच्योरिटी बना के रख रहे हैं, एक दूसरे से बातचीत कर रहे हैं, आपस में एक कम्युनिकेशन है, अच्छा कम्युनिकेशन है आपस में, दिल की बात शेयर करते हैं, तो तीसरा जना भी आके इन्वॉल्व नहीं होगा। तो ये इसमें कहीं ना कहीं मैच्योरिटी मुझे दिख रही है। माँ का आशीर्वाद इनके ऊपर है और नई शुरुआत इनके life में हो चुकी है। ये जो शादी के बाद हो चुकी है। मंगल की स्थिति ठीक नहीं है, जलनखोर लोग बहुत ज़्यादा हैं, जलसी वाले लोग परेशान करेंगे, नेगेटिव एनर्जीज अपनी थ्रो करेंगे इनके रिश्ते में, उससे बचें। लेकिन फिर भी यहाँ पे दिख रहा है कि सिद्धार्थ जी जो हैं बहुत समझदार हैं, बहुत कूल माइंडेड हैं और ये बहुत ही आसानी से सारी मुसीबत जो है बहुत ही प्रेम पूर्वक जो है प्रॉब्लम सॉल्व कर देंगे। This is very good, this is very nice. मैं इसमें एक बार देखूंगी कि और क्या मैसेजेस हैं 2023 में इनके साथ फ्यूचर में क्या होने वाला है। मेरे आसपास जो कोई भी Devine Energies हैं, पॉजिटिव एनर्जीज, प्लीज़ मुझे बताएं कि इन दोनों के रिश्ते में फ्यूचर में 2023 में क्या होने वाला है और क्या मैसेजेस हैं इनके marriage life में, प्लीज़ मुझे बताएं। Siddharth Malhotra और Kaira, इन दोनों की शादी हो गई है, तो अब कैसा इनका जीवन व्यतीत होगा, marriage life, शादीशुदा ज़िंदगी इनकी 2023 में। जो मैं यहाँ देख पा रही हूँ इनके रिलेशनशिप में, क्योंकि कार्ड फॉल हुआ था मेरे सामने, तो मैं इसमें यहाँ जो देख पा रही हूँ वो ये है कि आ, life तो अच्छी चलेगी, लेकिन बीच में थोड़ा सा झगड़ा दिखा रहा है। अच्छी है, लेकिन इसमें कोई ऐसा मेरे हिसाब से अच्छी इसलिए है क्योंकि कॉन्फिडेंस दिख रहा है, जुपिटर की प्लैनेट जो जो जुपिटर प्लैनेट का जो पोजीशन है वो अच्छी दिख रही है। और marriage life में लड़कियों के लिए खासतौर से जुपिटर का अच्छा होना बहुत ज़रूरी होता है। अच्छा है, एंजल्स ब्लेस कर रहे हैं। थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है कहीं कहीं पे रिश्ते में, कंफ्यूजन क्रिएट हो सकता है किसी चीज़, मतलब कोई डिसीजन लेने में, कोई इंपॉर्टेंट कोई डिसीजन लेने में कंफ्यूजन दिख रहा है। और आ, रिश्ते में मैच्योरिटी रहेगी। और एक होता है ना कि नहीं, हमें रिश्ता निभाना ही निभाना है, चाहे जो हो जाए, चाहे कुछ भी झगड़े हो जाए, चाहे कुछ भी नेगेटिविटी आ जाए, हमें रिश्ता निभाना ही निभाना। ये एक ज़िद्दीपन जो रिश्ते में होता है वो यहाँ दिख रहा है, जो कि एक बहुत अच्छी चीज़ है। मैं आपको बता दूँ ये ये चीज़ इसमें दिख रही है। और thank God कि डेथ का कार्ड नहीं आया, लेकिन इसमें एक बार मैं और चेक कर लेती हूँ कि इनके रिश्ते में और क्या होगा फ्यूचर में। एक बार मैं जून के बाद एक बार देख लेती हूँ, क्योंकि किसी मुसीबत से, किसी चीज़ से ही निकल के आए हैं। होता है ना कि रिश्ता टूटते टूटते जो है बन जाना, ये चीज़ है।
मेरे आसपास जो कोई भी Devine Energies है, पॉजिटिव एनर्जी, प्लीज़ मुझे बताएँ कि जून के बाद, जून के बाद Siddharth Malhotra और Kaira, इन दोनों के पति पत्नी के बीच में क्या होगा, कैसे marriage life रहेगी इसी साल जून के बाद। अगर इसमें मैं बात करूँ तो कार्मिक अफेक्ट है, इमोशनल रहेंगे दोनों, और किसी प्रॉब्लम, अगर प्रॉब्लम इनके, इनके ऊपर एक प्रॉब्लम नज़र आ रही है जून के बाद, जो है कोई प्रॉब्लम आ सकती है। जैसे होता है ना कि व्यक्ति के ऊपर तलवार लटकना, तो ये रिश्ते में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम होगी। राहु का, शनि और राहु का थोड़ा सा प्रकोप दिख रहा है, उसकी वजह से अफेक्शन जो है वो रहेगा थोड़ा सा, जैसे होता है ना कि रिलेशनशिप में स्पेशली थोड़ा सा रहेगा ये चीज़ है। लेकिन मुझे यहाँ फील हो रहा है कि ये कोई उपाय कर रहे हैं या कर रहे होंगे या कर चुके हैं, करवा चुके हैं। मैं आपको बता दूँ, ये बहुत ही अच्छा मैसेज आ रहा है कि इन सबसे ये पार कर जाएँगे। शनि और राहु परेशान करेंगे जून के बाद, नो डाउट कुछ ऐसी प्रॉब्लम आएगी, लेकिन रिश्ते में विनिंग, विन करने का आ रहा है, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, एंजल्स ब्लेस कर रहे हैं। शनि जो उस वक्त खराब चल रहा होगा, जो जून के बाद जो मैं बता रही हूँ, वो एक समय के बाद सही हो जाएगा। जो शनि की दशा है वो शनि जो है अच्छा रिजल्ट देने लगेगा, इसमें ये मैसेज आ रहा है। जून के बाद इन दोनों का अच्छा है, चीज़ें हक में रहेंगी। पति पत्नी के बीच में जो हल्की सी तू तू मैं मैं होती है वो हो सकती है, बहुत कोई रेयर मेजर नेगेटिव कार्ड नहीं है। पुराने इश्यूज ख़त्म हो जाएँगे, प्रॉस्पेरिटी बढ़ेगी, पीस रहेगा जून के बाद। फैमिली को लेके बात हो सकती है कि फैमिली हमें अपने आगे बढ़ानी है, और विनिंग सिचुएशन है, विक्ट्री का कार्ड आया हुआ है। और ये दोनों बहुत ही प्रैक्टिकली सोचेंगे, समझेंगे, तब किसी निष्कर्ष पे पहुंचेंगे। ये नहीं कि अगेन मैं वही कह रही हूँ कि ये नहीं कि बच बचपना करके बैठ गए रिश्ते में और सब चीज़ें ख़राब कर ली, ये बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहा। ये आएगा, ये मुसीबत थोड़ी बहुत आएँगी, लेकिन they will, they both will handle it. और इन्होंने उपाय करा है, मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ, क्योंकि इसमें मुसीबत देखिए आ रही है लेकिन सॉल्व हो रही है और बिल्कुल स्मूथली सब कुछ फिनिश भी हो जा रहा है। उसमें ऐसा नहीं कि कंटिन्यूड रहेगी। कई बार ऐसा होता है ना, आपने देखा हो prediction में कि रिलेशनशिप में कंटिन्यूड रहती है, वो बराबर से चीज़ कंटिन्यूड होती चली जाती है। क्यों? क्योंकि वहाँ नेगेटिविटी है। For that you have to do the remedy and solution for that. यहाँ ये ऑलरेडी रेमेडीज और सोल्यूशंस कर चुके हैं, मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ। तो इसीलिए रिश्ता अच्छा है, बेस्ट ऑफ लक। और marriage life इन दोनों की अच्छी दिखती है, दोनों ही समझदार हैं। बाहर वाले क्या करेंगे, ये दोनों ही खुद समझदार हैं। मैं आपको बता दूँ, ये दोनों एक दूसरे से बहुत चाहते हैं, बहुत प्यार करते हैं। रीडिंग्स में पहले ही आया था। तो I think the message is very clear from the Devine Energies and from my angels. Thank you so much, thank you so much.